सफलता का एक स्थम्प और बहुत महत्वका है वो है अस्तित्व रखना अपने शब्द का या कोई भी हम कमिट्मेंट करते हैं उसका अस्तित्व रखना उसको बहुत है इसका मतलब क्या होता है क्या होता है कि हम कुछ भी बात करते हैं कुछ भी प्रामिस देते हैं किसको कुछ कमिट्मेंट करते हैं जो भी कुछ करते हैं तो वो रहते हैं हमारे दिमाग में और दिमाग अपना ऐसा है कि उसमें कितने काम रखेंगे वो भूल जाता है मोजदी ज किसके साथ मिलक्राइंगे किस तरह से होंगे या आप existence में रखते हो मतलब कैलेंडर में डालके लिखते हो राएं है a capture dule में रखते हो जो कोई भी चीज आपको बनाने का है तो दो और बनती है समझों आप मकान बनाते हो तो आर्केटेक मकान दो बार बनाता है एक बार बनाता है हो एक्सिस्टेंस में प्लैनिंग मिलाता है पहले हो कौन सा काम कब होगा कौन सा काम कब होंगा प्लैनिंग कैसे होगा नक्षा कैसे बनेगा मतलब पूरा हो राता है और दुसे म मकान बानना चलो हbling कि एकिशिस्टंस के तो हमको एकिशिस्टन 50 किलमेटर दूर है तो फिर मैं देखूंगा एक घंटे का तपर टय हो गया था मैंने Krause किया एक गंडे बात में मैं पचैस सो इसम अ किलो मेडर पार किया है किया कहला है। एक में ने कर सकता हूँ जया श इन गो मुझे सव खार करें हम आना ब्रॉप पेपर लाऊंगा ने वे टार्गेट के बारे में एक्सिंगा ने एक्षिंस कब कभ होंगे कैसे कैसे होंगे वह लिखूंगा ने तब तब दिमाग में रहेगा कि अैक्ट रहा है कि हम कुछ भी बोल देते हैं समझ नहीं मैं बोल रहा हूं कि मैं कल आपको सफक दस बजे मिलूंगा मैं मैंने बोल दिया म yayक कल आपको दस बजे Ingva यह बोलने का मान मुंभ बंद हो गया अब मैंने जो शब्द दिया है कि कल में 10 बजे मिलूंगा मुह बंद हो गया अब वो कहा है शब्द वो तो हम है जब तक मैं उसको एक्जिस्टेंस में रखूंगा नहीं जब उसको मैं एक जगह पर रखूंगा नहीं कि जो जगह याद मुझे देंगी और वह हमारा टाइम वह हमारा कैलेंडर वह हमारा कैप्चर टूल तो उससे आपको बहुत फायदा हो तो एक्जिस्टेंस बहुत जरूरी है एक्जिस्टेंस आफ रखते है कोभी चीज का अस् तो एक्जिस्टेंस इस वेरी पहर फूल तूल पूर शक्सस्स थैंक यू